नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां आज मैं लाई हूं एक ऐसा सिंपल, इफ़ेक्टिव और 100% नेचुरल हेयर रेमेडी जो आपके बालों को बनाएगी एकदम स्ट्रॉन्ग, शाइनी और लॉन्ग। ये रेमेडी इतनी आसान है कि आप इसे घर पर ही बना सकते हैं और इसका रिजल्ट देखकर दोस्तों आप बाहर के महंगे हेयर प्रोडक्ट्स भूल जाएंगे, इस चीज़ की मैं गारंटी लेती हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
आजकल ना दोस्तों हम बिजी लाइफ में हमारे बालों की केयर करना पूरी तरह से भूल गए हैं। इस वजह से जो हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ जाते हैं और हमें फिर उसका पता भी नहीं चलता है। जब हमारे बाल बहुत ज़्यादा गिरने लगते हैं तब हम हमारे बालों पर ध्यान देते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहती हूँ, अगर आपके बाल थोड़े भी गिर रहे हों तो आप ये होम रेमेडीज़ का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दीजिए, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो और आपके बाल ना गिरे उससे पहले ही आपके बाल बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाए, सिल्की हो जाए, साथ में शाइनी भी हो जाए। आप मेरे बाल भी देख सकते हैं, ये बाल अभी बहुत सारे लोग ना मेरे वीडियो पे आके कमेंट्स भी करते हैं कि ये आपने नकली लगाए हुए हैं दोस्तों, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो मेरे बाल है ना वो असली है एकदम, और बहुत ज़्यादा सिल्की शाइनी एकदम स्मूथ रखे हुए हैं, इसलिए शायद उन लोगों को भी भरोसा नहीं होता है। तो मैं उनकी भी गलती नहीं बताऊंगी इसमें <laughs> क्योंकि जब बाल इतने अच्छे होते हैं तो भरोसा करना भी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन मैं यही कहना चाहती हूँ कि अगर आप ये होम रेमेडीज़ का यूज़ करेंगे तो नेचुरल तरीके से जो आपके बाल है बहुत ज़्यादा सिल्की शाइनी और एकदम स्मूथ हो जाएंगे। किसी को भरोसा ही नहीं होगा कि आपने महंगे प्रोडक्ट इसमें यूज़ नहीं किए हैं। बाहर का कैरेटीन या फिर और भी जो प्रोडक्ट होते हैं दोस्तों, मैंने कभी वो यूज़ नहीं किए हैं, इसीलिए मुझे उनका नाम भी नहीं पता है। <laughs> तो मैं उनका आपसे बोल भी नहीं रही हूँ कि आपको वो करवाना चाहिए। आप ये घर की रेमेडीज़ का ही यूज़ करें और इफ़ेक्टिव लगे तो मेरे साथ फीडबैक ज़रूर शेयर करें। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो चैनल को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, ताकि आने वाले मेरे सारे वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए और ये बिल्कुल फ्री है।
यहाँ सबसे पहले दोस्तों मैं ले रही हूँ Aloe Vera जेल। अगर आप इसकी जगह Aloe Vera लीव लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं, लेकिन उसका कैसे यूज़ करना है दोस्तों वो मैं आगे वीडियो में आपको दिखा भी रही हूँ। तो वीडियो बिल्कुल भी आपने स्किप नहीं करना है ताकि अच्छे से आपको समझ में आ सके। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इस कंपनी का लिया हुआ है। चलिए हम जानते हैं सबसे पहले कि Aloe Vera के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं हमारे बालों के लिए। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला बेनिफिट्स होता है दोस्तों कि ये ना हमारी hair growth को बूस्ट करता है, जो हमारी डेड स्किन सेल्स है उन्हें रिमूव करता है और हेयर फॉलिकल्स को अनलॉक करता है, जिससे हमारी जो hair growth है वो डबल तेज़ी से होती है। अगर आपके बाल दोस्तों ड्राई और बहुत ज़्यादा फ्रिजी हो गए हैं तो उन्हें ये बहुत ज़्यादा नरिश करता है। Aloe Vera एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र की तरह काम करता है जो कि ड्राई और फ्रिजी हेयर को स्मूथ और शाइनी बनाता है, हेयर फॉल को कंट्रोल करता है।
Aloe Vera स्कैल्प को स्ट्रेटन करता है और हेयर फॉल रिड्यूस करता है दोस्तों। उसी के साथ अगर आपको स्कैल्प पर ईचिंग हो रही है और बहुत ज़्यादा डेंड्रफ हो रहा है तो Aloe Vera में एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि डेंड्रफ और ईचिंग को बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर देती हैं। अगर दोस्तों आपको स्प्लिट एंड्स की शिकायत है, यानी कि दो मुँहे बाल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो ये उन्हें भी रिपेयर करता है और डीपली उन्हें हाइड्रेट करता है और दो मुँहे बाल को पूरी तरह से ख़त्म कर देता है। लेकिन दोस्तों आपको सही तरीके से यूज़ करना आना चाहिए बस। तो यहाँ पे मैं आप देख सकते हैं मैंने एक लीव लिया हुआ था, यानी कि एक पत्ता लिया हुआ था Aloe Vera का, और उसका पूरा पल्प निकाल लिया है। दोस्तों यहाँ पे सिर्फ हमें इसका पल्प ही चाहिए होगा। अब मैं इसको कट कर लेती हूँ क्योंकि मिक्सी में इतने बड़े जो पीस होते हैं वो सही से नहीं पिस पाएंगे, है ना। Aloe Vera एक मल्टीपर्पज़ नेचुरल इंग्रेडिएंट है जो हेयर केयर के लिए मस्ट have है। रेगुलर यूज़ से आपके बाल ना सिर्फ हेल्दी होंगे बल्कि नेचुरली शाइनी और एकदम स्ट्रॉन्ग बनेंगे, वो भी दोस्तों अंदर से। आपको भरोसा नहीं होगा कि मात्र एक प्रोडक्ट से आपके जो बाल है वो इतने सिल्की शाइनी और बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएंगे और हेयर फॉल तो बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल हो जाएगा।
तो देखा दोस्तों आपने कितने सारे फ़ायदे होते हैं Aloe Vera के हमारे बालों के लिए। आपको किसी ना किसी तरीके से इसका यूज़ करना ही चाहिए। अगर आप रेगुलर इसका यूज़ करेंगे ना तो आप देखेंगे आपके बाल कितने ज़्यादा सिल्की शाइनी और बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक पत्ता ले लिया था Aloe Vera का और उसे बढ़िया से मैंने छील लिया है। उसके बाद इस तरह से मैं उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर रही हूँ पल्प को और मिक्सी में बढ़िया से इसको पीस लूँगी। तो हमें जो पल्प मिलेगा ना उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर मार्केट वाला जिसे मैंने आज यूज़ किया है वैसे आप दो चम्मच का यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट हमारा Aloe Vera जेल मिल गया है। तो दोस्तों आज मैं मार्केट वाले का यूज़ कर रही हूँ तो आप वो कर सकते हैं। उसी के साथ मैं यहाँ ले रही हूँ नारियल का तेल। दोस्तों इसके भी कई सारे फ़ायदे हैं, इसे भी हमें यूज़ करना ही चाहिए। और यहाँ पे ना Aloe Vera जेल के साथ अगर आप ऑयल का यूज़ करेंगे तो स्कैल्प में बहुत ही अच्छी तरह से ये पेनिट्रेट भी करता है। तो दोस्तों देखिए, अ, जो कोकोनट ऑयल होता है ना उसमें लैक्टिक एसिड होता है जो स्कैल्प तक गहरा जाता है और बालों की जड़ों को मजबूत करता है। नारियल तेल को अगर हल्का गर्म करके हमारे स्कैल्प पर लगाएंगे ना तो आप देखेंगे आपके बाल कितने सॉफ्ट हो जाएंगे। दोस्तों हेयर फॉल भी बहुत कम कर देता है। और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए, बहुत ज़्यादा रूखे सूखे हो गए हैं, फिर तो आपने इस तरह से नारियल तेल का यूज़ करना ही चाहिए। आपके जो बाल है बहुत ज़्यादा सिल्की स्मूथ और बहुत ज़्यादा शाइन करेंगे, आपको कंडीशनर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यकीन मानिए इस तरह से अगर आप ये hair oil का यूज़ करेंगे तो। और साथ ही में अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ होता है, ठंड में ये शिकायत हर किसी के साथ होती है, मेरे साथ तो होती है, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके साथ भी ऐसी दिक्कत आती है। अगर हाँ तो ज़रूर से बताइएगा दोस्तों। और एक बार इस तरह से ये रेमेडी का ज़रूर यूज़ कीजिएगा, आपको बहुत हद तक फ़ायदा मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दोनों को मिक्स कर लिया है और वो इस तरह से
थिक कंसिस्टेंसी में हमको मिल गया है। तो यहाँ पे दोस्तों बढ़िया से हम मिक्स करेंगे ना तो वो इस तरह से थिक हो जाएगा। और उसके बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ले रही हूँ विटामिन ई का एक कैप्सूल। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इस कंपनी का यूज़ करती हूँ क्योंकि बहुत बार मेरे पास कमेंट्स भी आते हैं कि दीदी आप कौन सी कंपनी का यूज़ करते हैं, तो आप देख सकते हैं। नाम अगर आप पूछेंगे तो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी, वैसे यहाँ पर आपको नाम भी दिख ही गया होगा, है ना। तो देखिए विटामिन ई में होते हैं एंटीऑक्सीडेंट्स जो स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाते हैं और साथ ही में जो ग्रोथ है ना हमारे बालों की वो दुगनी तेज़ी से कर देते हैं। अगर आपके बहुत ज़्यादा बाल ड्राई और फ्रिजी हो गए हैं और ठंड में तो बहुत अच्छे अच्छे बाल भी ख़राब होने लगते हैं, ठीक है, तो उनको ये नरिश करता है, ड्राइनेस को भी ये दूर करता है। और उसी के साथ दोस्तों डैंड्रफ भी ये बहुत हद तक कम कर देता है। स्प्लिट एंड्स, अगर आपको दो मुँहे बाल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, आजकल ये समस्या ना हर किसी के साथ बहुत ज़्यादा बढ़ गई है दोस्तों, तो उसमें भी अगर आप ये hair oil का यूज़ करेंगे ना तो आप देखेंगे आपको कितना फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे हमें सिर्फ एक कैप्सूल ही इसका लेना है, ठीक है। और इसे दोस्तों हमें बढ़िया से हमारे स्कैल्प पर अप्लाई करना है। यहाँ पे मैं पूरा एक कैप्सूल लूँगी। अगर आपके बाल ज़्यादा ही ख़राब हो रहे हैं तो आप दो कैप्सूल भी ले सकते हैं, ठीक है। ये कहीं भी मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगा आसानी से। यहाँ पे दोस्तों आप देख भी सकते हैं मैंने बढ़िया से इसको दो मिनट के लिए मिक्स कर लिया था और ये इस तरह से कुछ दिखने लगा है, ठीक है। तो आगे दोस्तों मैं अपने बालों पर भी अप्लाई करके इसको दिखा रही हूँ कि हमें कैसे लगाना है, कितना लगाना है, ठीक है। और उससे पहले दोस्तों एक बार आप हाथों पर भी देख लीजिए, क्योंकि अभी आपको लग रहा होगा कि ये इतना गाढ़ा हो गया है तो ये स्प्रेड कैसे होगा हमारे बालों पर। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे अपने बालों पर आप इसे लगाएंगे ना ये एब्जॉर्ब होता जाएगा, जैसे कि मेरे हाथों पर हो गया है, ठीक है। तो चलिए अब मैं अपने बालों पर भी अप्लाई करके दिखा देती हूँ कि हमें किस तरह से लगाना है, कितना लगाना है। तो इस तरह से दोस्तों हमें उंगलियों पे लेना है, ठीक है, यानी कि फिंगर टिप्स पे हमें लेना है। उसके बाद हल्के हाथों से मालिश करते हुए इस ऑयल को हमें लगाना है। स्कैल्प पे अच्छी तरह से दोस्तों हम मालिश करेंगे तभी तो जो हमारी जड़ें हैं वो मजबूत होंगी। तो पूरी हेयर स्कैल्प पे हमें अच्छी तरह से इससे मालिश करना है। उसके बाद दोस्तों पाँच मिनट हम ऐसे ही लगाने के बाद भी मालिश करेंगे इस तरह से, ठीक है। नाखूनों से नहीं करना है, सिर्फ इस तरह से उंगलियों से ही करना है। हफ्ते में दोस्तों आप इसका दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा। उसके बाद दोस्तों आपने एक घंटा रखना है अपने बालों में, या फिर आप हो सके तो रात भर भी रख सकते हैं। उसके बाद कोई भी माइल्ड शैम्पू से आपको हेड वॉश कर लेना है, रिजल्ट आपके सामने होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।